Vivo T3। तो गाइस फाइनली Vivo T3 के अंदर एक लेटेस्ट सॉफ्टवेयर अपडेट जो वो आ चुका है। तो फ्रेंड्स कैसे अपडेट करना है, कैसे इंस्टॉल करना है, जैसे कि आपका डेटा डिलीट ना हो, ओनली फॉर आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर ही अपडेट हो, सब कुछ मैं आपको डिटेल्स में बताने वाला हूँ। तो प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप के एंड तक देखे रहे और आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि ऐसे ही वीडियो आप तक पहुँचाते रहे। हेलो welcome दोस्तों, मैं हूँ किशोर, आप देख रहे हो Radhe Bits. तो आइए चलिए देखते हैं। तो दोस्तों ये हमारे पास Vivo T3 5G। तो गाइस फर्स्ट ऑफ ऑल आपको अपना डेटा ऑन कर लेना है। फिर गाइस आपको चले जाना है सेटिंग्स में। सेटिंग्स में दोस्तों जैसे ही जाओगे तो यहाँ पे आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। जैसे गाइस यहाँ पे आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है, अपडेट ट्रायल वर्जन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप देख सकते हो new version trial update now पे क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, न्यू वर्जन 14.0.13.1 W30 864 MB का सॉफ्टवेयर अपडेट जो आया हुआ है। तो गाइज़ यहाँ से हम इसको डाउनलोड एंड इंस्टॉल कर लेंगे और यहाँ से हम जैसे ही कंटिन्यू डाउनलोड कर लेना है। जैसे ही डाउनलोड हो जाता है तो इसको कैसे इंस्टॉल करना है वो भी मैं बताऊंगा इस वीडियो में आगे। और एक बात फ्रेंड्स की इस अपडेट के अंदर कंपनी ने क्या कुछ चेंजेस किया है, क्या कुछ न्यू फीचर्स ऐड हुए वो आपको जानना है तो यहाँ पे सभी चीज़ें जो इंग्लिश लैंग्वेज में एक्सप्लेन की गई हुई है तो आप चाहो तो इसके भी रीड कर सकते हो। जैसे कि ये हंड्रेड परसेंट डाउनलोड हो जाता है तो मैं आगे बताऊंगा आपको कैसे इंस्टॉल करना है। और ये एक ट्रायल वर्जन है, आपके फ़ोन के अंदर भी शो करेगा कुछ इस तरीके से आप इसको इंस्टॉल करोगे तो। और ये मेरा प्राइमरी डिवाइस है, यानी कि इसको मैं रेगुलरली यूज़ करता हूँ, तो ऐसा भी नहीं है कि ये मैं ऐसे वीडियोस बना रहा हूँ, ऐसा नहीं है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा डाउनलोड जो स्टार्ट हो चुका है। और दोस्तों जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा डाउनलोड जो वो हंड्रेड परसेंट हो चुका है कंप्लीट। और यहाँ पे इंस्टॉलिंग करके और एक प्रोसेस जो स्टार्ट हो जाती है, जो कि ये भी जीरो टू हंड्रेड परसेंट ना हो तब तक आपको वेट करना है। और दोस्तों ये जो मैं आपको तरीका बता रहा हूँ वो आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो करोगे तो आपका डेटा भी डिलीट नहीं होगा और आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट भी हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे कि मैंने फ़ोन को स्टैंड पे लगा दिया, यानी कि अभी इस फ़ोन को छूने की भी ज़रूरत नहीं, अभी इस फ़ोन के अंदर जितने भी प्रोसेस होगी वो ऑटोमेटिकली होगी। और एक बात फ्रेंड्स की जब भी आप अपना स्मार्टफोन जो अपडेट करो तो आपका चार्जिंग जो है यहाँ पे आपको फिफ्टी परसेंट से ऊपर रखना है, because यहाँ पे अपडेट में बहुत टाइम लगता है, फिर ऐसा भी ना हो कि अपडेट की वजह से हमारा फ़ोन जो स्टार्ट ही ना हो पाए, यानी कि आपका चार्जिंग जो यहाँ पे आपको फिफ्टी परसेंट से ऊपर रखना है। और दोस्तों जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो सॉफ्टवेयर डाउनलोड हो जाने के बाद यहाँ पे आपको दो ऑप्शंस मिलता है, एक है रिसेट ओवरनाइट और दूसरा है रिसेट नाउ. यानी कि अब भी रिसेंटली इस फ़ोन के अंदर आपको सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना है तो रिस्टार्ट नाउ पे आपको टैप करना है। जैसे यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो Vivo 5G की ब्रांडिंग आ जाएगी और यहाँ पे हमारा फ़ोन जो पूरा ब्लैक स्क्रीन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको शांति से वेट करना है, जैसे कि मैं आपको पहले बताया अभी इस फ़ोन के अंदर जितने भी प्रोसेस होगी वो ऑटोमेटिकली होगी। और यहाँ पे आप देख सकते हो अगेन Vivo 5G की ब्रांडिंग आ चुकी है।
और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा फ़ोन जो कम्प्लीटली स्टार्ट हो चुका है, यानी कि जो हमने इस फ़ोन के अंदर सॉफ्टवेयर डाउनलोड एंड इंस्टॉल किया वो कम्प्लीटली हो चुका है। और यहाँ पे फर्स्ट टाइम अपडेट होने के बाद फ़ोन स्टार्ट होगा तो थोड़ा बहुत लोडिंग लेगा, फिर ये नॉर्मल हो जाएगा। और आपको ऐसा भी लगेगा कि फ़ोन गर्म हो रहा है, हीटिंग वगैरह हो रहा है, तो आपको टेंशन नहीं लेना है, अपडेट के अंदर ये सारी चीज़ें होती ही है। इवन यहाँ पे आप सेटिंग्स में जाके चेक करते हो तो यहाँ पे जो सॉफ्टवेयर अपडेट का नोटिफिकेशन दिखा रहा था वो कम्प्लीटली हट चुका है, यानी कि जो ट्रायल वर्जन में हमने इसको अपडेट किया वो भी कंप्लीट हो चुका है। तो कुछ इस तरीके से आप अपना फ़ोन अपडेट कर सकते हो। तो एपी गाइस कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपका कोई भी सुझाव हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। एंड अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो, क्योंकि मैं रोजाना ऐसे ही वीडियो लेकर आता रहता हूँ। Thanks for watching this video. आज के इस वीडियो में इतने ही दोस्तों। Thank you so much, bye bye friends.